उद्देश्य हमने निर्धारित तो कर लिया। हमारा उद्देश्य रहेगा, एक हम छोटे उसमें क्षेत्र में तुलना करें। कल्पना करिए आपका उद्देश्य है परीक्षा में 90 प्रतिशत पाने का। वार्षिक परीक्षा में मुझे 90 प्रतिशत अंक पाना है, ये आपने अपना लक्ष्य रखा उस वर्ष का, जिस वर्ष आप बारहवीं की परीक्षा में बैठ रहे हैं। अब इस लक्ष्य को पाने के लिए आप क्या-क्या प्रयास करेंगे, पहली बात। दूसरा, इस लक्ष्य के निर्धारण में कौन-कौन सी बातें शामिल थीं? आपने ये 90 प्रतिशत जो लक्ष्य बनाया, ये किस आधार पर बनाया, क्या सोच कर बनाया, क्या कारण थे जिसने आपको इस लक्ष्य के निर्धारण के लिए एक तरीके से सोच दी? तो उसे कहते हैं हम निर्धारित तत्व। तो भारत की विदेश नीति के भी ऐसे क्या निर्धारक तत्व थे जो मैंने उद्देश्य गिनाए, इन उद्देश्य के पीछे कौन-कौन से तत्व शामिल थे, इन उद्देश्यों, ये उद्देश्य किन तत्वों से प्रभावित हुए, किन बातों से प्रभावित हुए जिससे कि हमने अपने उद्देश्य ये सब रखे। उदाहरण के लिए मैंने एक बात बताई कि भारत स्वयं जातिवाद से प्रभावित रहा, साम्राज्यवाद से प्रभावित रहा और उपनिवेशवाद से बहुत प्रभावित रहा, दुष्प्रभावित रहा। स्वाभाविक है उसकी विदेश नीति में इससे संबंधित तत्व जरूर हैं। इसी प्रकार अब हम और क्या-क्या तत्व हमारी विदेश नीति को निर्धारित करते हैं, इन पर हम थोड़ा चर्चा करेंगे। अर्थात भारत की विदेश नीति के निर्धारक तत्व, determining factors of India's foreign policy. Factors, तत्व, कारक हर देश की नीति के जैसे होते हैं, उसी तरह भारत के भी हैं। भारत की विदेश नीति के तत्व क्या-क्या हैं, थोड़ा हम सरसरी नज़र इस पर डालें। पहला, भौगोलिक तत्व। मैं जिस क्षेत्र में रहता हूं, जिस मकान में रहता हूं, उसके आसपास के लोग कैसे हैं ये तो बाद में आएगा, पर आसपास मकान कैसे हैं, कितने हैं, आ, कितने मॉल्स हैं, कितनी सड़कें हैं, ये भी मेरे पड़ोसियों के संबंध को निर्धारित करने में अहम भूमिका निभाते हैं, मानते हैं ना? उसी प्रकार भारत की अपनी भौगोलिक स्थिति भारत की विदेश नीति को निर्धारित करने में बहुत अहम भूमिका निभाती है। और भारत के भौगोलिक स्थिति की यदि हम बात करें तो ऊपर हिमालय की एक प्राकृतिक सीमा है, हिमालय पर्वत की एक प्राकृतिक सीमा बनी हुई है। नीचे तीन ओर समुद्र है, पश्चिम में पाकिस्तान, उत्तर में चीन और नेपाल, फिर उसके बाद भूटान, म्यांमार पूर्व में और बांग्लादेश पूर्व में। दक्षिण की ओर देखें तो श्रीलंका। ये भारत के पड़ोसी राष्ट्र हैं। पड़ोसी राष्ट्र कैसे हैं, किस इनकी क्या सोच है, ये निश्चित रूप से हमारी विदेश नीति को प्रभावित करेगी। इसके साथ ही भारत की जो सीमाओं में जो समुद्र हैं और पहाड़ हैं, जो प्राकृतिक सीमाओं के रूप में काम करते हैं, ये भी हमारी विदेश नीति का निर्धारक तत्व तो बनेगा ही। भौगोलिक भौगोलिक दृष्टि के कारण ही पंचशील के सिद्धांत के आधार पर हमने पड़ोसी देशों से अच्छे संबंध बनाए रखे थे बहुत समय तक। मैं दोहरा दूँ, भौगोलिक दृष्टि के कारण पंचशील के सिद्धांत के आधार पर हमारे संबंध पड़ोसियों से काफ़ी वर्षों तक अच्छे रहे। भौगोलिक ये पंचशील सिद्धांत क्या है? पंचशील सिद्धांत संक्षिप्त में अभी फिलहाल यहाँ बता दूँ, भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू चीन के तत्कालीन प्रधानमंत्री के साथ संधि करते हैं, बांडुंग सम्मेलन, जिसमें एक पंचशील का सिद्धांत आता है, पाँच सिद्धांत जो विदेश नीति को या विदेशी संबंधों को निर्धारित करते हैं। इसका जिक्र विस्तार से हम आगे करेंगे, पर आपको केवल इतना जान लेना है कि ये 1955 में किया गया एक तरह का समझौता था भारत और चीन के बीच का। तो भौगोलिक सीमाएँ जहाँ एक निर्धारक तत्व का काम करती हैं, वहीं दूसरा निर्धारक तत्व है ऐतिहासिक परंपराएँ। हम जैसे ही भारत का नाम लेते हैं तो हमारे दिमाग में आता है एक ऐसा देश जो शांति का पुजारी रहा है, एक ऐसा देश जो अहिंसा का पुजारी रहा है, एक ऐसा देश जिसकी बहुत लंबी ऐतिहासिक परंपरा है, बहुत लंबा इतिहास है, एक ऐसा देश जहां भगवान राम जैसे लोगों ने जन्म लिया है, जो एक आदर्श पुरुष के रूप में आज भारतीय सभ्यता के मुखिया। उसी प्रकार भारत को एक ऐसा देश माना जाता है जो हमेशा परस्पर सद्भाव के रूप में रहता है। और इसीलिए मैंने पूर्व में आपको बताया वसुधैव कुटुंबकम की जिसकी भावना है। ये जो इतिहास है भारत का, इस तरह की सोच जिस देश के लोगों में है, यह सोच भी भारत की विदेश नीति के लक्ष्य में साफ़ दिखाई देती है। उदाहरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय विवादों को शांतिपूर्ण तरीके से सुलझाने का प्रयास, निःशस्त्रीकरण में अटूट विश्वास, साम्राज्यवाद, उपनिवेशवाद की खिलाफत, रंग भेद का विरोध, ये सब जो हमारे भारतीय विदेश नीति का जो हिस्सा है, ये एक तरीके से हमारी ऐतिहासिक परंपराओं पर ही तो आधारित हैं। विदेश नीति के लक्ष्य में अहिंसा, शांति, मानवतावाद, इसकी शुरुआत तो हम देख सकते हैं गौतम बुद्ध, अशोक और उसके बाद के काल में भी सतत रूप से भारत हमेशा अहिंसा का पुजारी रहा है और उन्नीस सौ सैंतालीस महात्मा गांधी जो विश्व के लिए अहिंसा के एक तरीके से आदर्श थे, निश्चित रूप से भारत तो उनके इस रास्ते का पालन तो करेगा ही और ये बात भारत की विदेश नीति में साफ दिखती है। तीसरा तत्व, ऐतिहासिक परंपराओं के बाद तीसरा तत्व है सैनिक तत्व। भारत की विदेश नीति का सबसे बड़ा लक्ष्य है, जैसे किसी भी देश का होगा, अपने देश की सुरक्षा, हर कीमत पर अपने देश की सुरक्षा, ये किसी भी विदेश नीति का सर्वोच्च लक्ष्य होता है। भारत का भी ऐसा ही था और ऐसा करते हुए हमें सुनिश्चित करना है कि हम पर किसी भी तरह का विदेशी आक्रमण न हो, अर्थात विदेशी संभावित विदेशी आक्रमणों से बचने के लिए, संभावित विदेशी आक्रमणों से को, उसके प्रभाव को समाप्त करने के लिए जरूरी था कि भारत एक सैनिक दृष्टि से ताकतवर देश बने। सैनिक दृष्टि से निर्बल देश कभी भी अपनी स्वतंत्र विदेश नीति नहीं बना सकता। वो अपनी सार्वभौमिकता, वो अपनी संप्रभुता नहीं बना रख सकता। इसलिए आवश्यक था कि भारत एक शक्तिशाली सैनिक राष्ट्र बने। एक कमजोर देश को, सैनिक दृष्टि से कमजोर देश को दूसरे देश की सैनिक ताकत पर निर्भर होना पड़ता है।
भारत की सैनिक दृष्टि से दुर्बल स्थिति ने भारत को विश्व के सभी राष्ट्रों के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध बनाए रखने और गुट निरपेक्षता का पालन करने के लिए बाध्य किया। ये इस बिंदु को आप समझ लें। भारत गुट निरपेक्षता का पक्षधारी रहा, बहुत स्ट्रांग एडवोकेट रहा। भारत विश्व में मैत्रीपूर्ण संबंधों के लिए लगातार प्रयास करते रहा। इन प्रयासों के पीछे भारत का इतिहास भी शामिल है। भारत सैनिक दृष्टि से, तुलनात्मक दृष्टि से कमज़ोर रहा है। शायद उस कमज़ोरी के पीछे उसका पुराना इतिहास, जहाँ वो अहिंसात्मक रहा, जहाँ वो सतत रूप से 200-300 वर्षों तक अंग्रेज़ी सत्ता का गुलाम रहा। भारत की ये सैनिक कमज़ोरी ने भारत की विदेश नीति को एक दिशा दी है, जिसमें मैत्रीपूर्ण संबंध और उसके साथ साथ गुट निरपेक्षता आदि की बात करने के लिए हमें विवश किया है। निश्चित रूप से गुट निरपेक्षता एक सार्थक प्रयास था, लेकिन इसकी शुरुआत के पीछे कहीं ना कहीं भारत की सैनिक कमजोरी रही होगी, जिसने इस बात के लिए भारत को बाध्य किया सोच के लिए कि हमें ऐसी नीति अपनाना है जिसमें कि हम किसी भी सैन्य गुट के दबाव में न आए। शुरू से ही भारत के राष्ट्रमंडल का सदस्य बने रहने का जो आ, कारण था वह था सैनिक दृष्टि से ब्रिटेन पर निर्भरता बनी रहे। आप जानते हैं राष्ट्रमंडल क्या है? राष्ट्रमंडल अर्थात अंग्रेजी में कॉमनवेल्थ। कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस मतलब क्या होता है? ऐसे देश, ऐसे देशों का गुट, सैन्य गुट नहीं, ऐसे देशों का गुट जो किसी न किसी काल में अंग्रेजी साम्राज्य का हिस्सा रहे हैं। उन लोगों ने तय किया कि हम लोग एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाएँ जहाँ पर एक साथ बात करें और अंतर्राष्ट्रीय मामलों को, विवादों को सुलझाने में मदद करें।
उन्हें राष्ट्रमंडल कहते हैं। और इस राष्ट्रमंडल का मुखिया कौन होगा? इंग्लैंड ऑफ कोर्स, क्योंकि वह इस साम्राज्य का मुखिया रहा है, साम्राज्य का मालिक रहा है। अब भारत ने शुरू से ही राष्ट्रमंडल में शामिल होने की पैरवी की और शामिल हुआ। उस राष्ट्रमंडल में जिसका मुखिया अंग्रेज है, ब्रिटेन है, जिसकी हम खिलाफत किए, जिसकी हम, जिसका हम सतत विरोध किए, जिसने हम पर शासन किया, शायद राष्ट्रमंडल में शामिल होने की जो हमारी तीव्र इच्छा थी, उसके पीछे भी हमारी सैनिक कमजोरी कारण रही होगी। शुरू से ही भारत राष्ट्रमंडल का सदस्य बन जाता है और इस प्रकार ब्रिटेन की सैनिक दृष्टि से उस पर निर्भरता स्पष्ट झलकती है। इसलिए हम कह सकते हैं कि भारतीय विदेश नीति के निर्धारण में सैनिक तत्व भी एक प्रमुख तत्व रहा। चौथा, विचारधाराओं का प्रभाव। ऐसी कौन सी विचारधाराएँ थीं जिससे हमारी विदेश नीति प्रभावित हुई है? ऐसी कौन सी विचारधाराएँ थीं जिसने हमारी विदेश नीति को प्रभावित किया है? तो भारत की विदेश नीति के निर्धारण में ऐसे हमारे कौन से विचार? मैंने आपको शुरू में जिक्र किया, अहिंसा। भारत के सोच में बहुत गहरी पैठ है इस विचार की। सहिष्णुता, टॉलरेंस, सह अस्तित्व, को एग्जिस्टेंस, उदारता, जेनरॉसिटी और सद्भाव, फ्रेंडलीनेस। ये जो विचार हैं इस ढंग के, ये भारत के सोच में बहुत गहरे बैठे हुए हैं और इन विचारों पर गांधी और नेहरू के विचारों का प्रभाव रहा। इसी विचारों से हम लोग प्रभावित हुए और इसी विचारों से प्रभावित होकर ही हमारे संविधान निर्माताओं ने अनुच्छेद इक्यावन के तहत जो नीति निर्देशक सिद्धांत हैं उसमें विश्व शांति की बात कही है। अर्थात कहने का अर्थ यह है कि भारत की जो वैचारिक परंपरा रही है, उस वैचारिक परंपरा में शांति, सहिष्णुता, अहिंसा, ये जो कुछ ऐसे तत्व रहे हैं, उन तत्वों ने भी हमारे विदेश नीति को दिशा देने में अहम भूमिका निभाई है।
ये तो हुई चौथा तत्व की बात। अब भारत की जो भी विदेश नीति है, किसी भी देश की नीति, उस विदेश नीति का मुख्य लक्ष्य क्या होता है? जैसा मैंने पहले बताया, अपना हित, राष्ट्रहित सर्वोपरि। और राष्ट्रहित की यदि बात करें तो राष्ट्रहित का सबसे अहम मुद्दा क्या रहता है? आर्थिक विकास। विकास, देश के विकास में जो भी नीति महत्वपूर्ण भूमिका निभाए, वह अच्छी नीति कहलाएगी। और विकास की जब बात करते हैं तो किस विकास को सबसे ज़्यादा अहमियत है? आर्थिक विकास को। यदि धन है तो आप ताकत हैं, यदि आपके पास आर्थिक शक्ति है तो आप शक्तिशाली हैं। उसी बात को लेकर हम आते हैं पांचवें तत्व की ओर, अर्थात आर्थिक तत्व। भारत जब स्वतंत्र हुआ तो भारत कैसा था? अत्याधिक दरिद्र देश, अत्याधिक गरीब देश, निर्धनता की कगार पर, आर्थिक दशा अत्यंत शोचनीय। और ऐसी स्थिति में यदि हमें आर्थिक उन्नति करनी है तो वो तभी संभव है जब आसपास शांति रहे। नहीं, ये जरूरी है कि आसपास शांति रहे। राजनीतिक उथल पुथल, राजनीतिक अशांति, युद्ध के क्षेत्र यदि हों आसपास तो आपकी आर्थिक प्रगति नहीं हो सकती, क्योंकि इससे आर्थिक प्रगति के विभिन्न तत्व बहुत बुरी तरह प्रभावित होते हैं। तो इसलिए ज़रूरी था कि भारत अंतर्राष्ट्रीय शांति की पैरवी करे। ये ज़रूरी था कि ऐसा पैरवी करते हुए वह अन्य देशों से आर्थिक सहायता लेने में काबिल हो, क्योंकि भारत को आर्थिक सहायता की ज़रूरत थी। और यदि विश्व के विभिन्न देश अशांति के दौर से गुजर रहे हों तो निश्चित रूप से वे आर्थिक मदद करने में हिचकेंगे, आर्थिक मदद करने में विलंब होगा आदि आदि, जो भारत के आर्थिक विकास को प्रभावित करेगा। इसलिए भारत अपनी आर्थिक स्थिति, आर्थिक दरिद्रता के कारण भी शांतिपूर्ण संबंध, अंतर्राष्ट्रीय मैत्री और इस तरह की बातें करता है जिससे कि भारत के आर्थिक विकास में बाधा ना पड़े।
पूंजीवादी देश और साम्यवादी देश दोनों से आर्थिक सहायता भारत को लेनी थी। भारत तो इस बात में इंटरेस्टेड था कि उसे सहायता मिलती रहे। उसके लिए ये अहम नहीं था किसी भी देश के लिए कि उसे किस उस, उसे सहायता किस तरह का देश दे रहा है। उसके लिए तो अहम है, भारत के लिए खासकर उस समय ये अहम था कि उसे आर्थिक मदद मिलती रहे, चाहे वो अमेरिका या उससे जुड़े हुए देश हों, चाहे वे सोवियत संघ या उससे जुड़े हुए देश हों, उसे तो आर्थिक मदद चाहिए थी। और संभवतः भारत के इस आर्थिक मदद की निर्भरता या ज़रूरत ने ही भारत को गुट निरपेक्षता की ओर जाने में प्रेरित किया। तो इसका मायने ये हुआ, भारत ने गुट निरपेक्षता की नीति क्यों अपनाई? इस पर पहला कारण तो हमने बताया था, सैनिक शक्ति कमज़ोर थी। दूसरा कारण हमने बताया था, सैनिक दृष्टि से हम कमज़ोर, और दूसरा कारण यहाँ अब आप देख समझ गए कि भारत को आर्थिक सहायता की ज़रूरत थी और वो इस बात के लिए कतई चिंतित नहीं था कि वो अमेरिका से मिले या रूस से मिले, उसे तो आर्थिक मदद की ज़रूरत, और इसीलिए गुट निरपेक्षता की नीति यहाँ बहुत काम आई। अमेरिका और रूस के गुटों की राजनीति से, से अलग रहने का परिणाम यह हुआ कि भारत दोनों ही गुट के देशों से मदद लेने में सफल रहा। भारत की विदेश नीति इस तरीके से बनाई गई कि वो आर्थिक विकास में आड़े नहीं आई। दोनों गुटों से आर्थिक और तकनीकी सहायता उसे लगातार मिलती रही, यद्यपि इसकी आलोचना भी हुई। छठवें तत्व में तकनीकी तत्व और संभवतः वर्तमान स्थिति में तकनीकी तत्व विदेश नीति के निर्धारक तत्वों में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण। तकनीकी तत्व तात्पर्य क्या है? टेक्नोलॉजी। बीसवीं इक्कीसवीं शताब्दी तकनीकी विकास का काल रहा है और जो तकनीकी दृष्टि से आगे रहा वह अपना वर्चस्व बनाए रखने में सफल रहा, वह अपनी उपस्थिति महसूस कराने में सफल रहा। तो इस प्रकार तकनीकी तत्व जो है वो विदेश नीति के निर्धारक तत्वों में समकालीन सर्वाधिक महत्वपूर्ण तत्व है। विकास के लिए तकनीक की ज़रूरत है। मात्र धन से और मात्र मानव संसाधन से हम विकास नहीं कर सकते, क्योंकि विकास के लिए जो प्राकृतिक संसाधनों के दोहन की ज़रूरत है वह तकनीकी दृष्टि से ही संभव है, वह तकनीकी मदद से ही संभव है।
तकनीक की दृष्टि से भारत, हम कह सकते हैं, एक मध्यम श्रेणी में आता है। ना वो बहुत आगे है, ना पीछे है। लेकिन समुन समुन्नत प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में भारत ने एक तरीके से प्रगति की है। समुन्नत प्रौद्योगिकी मतलब ऐसी तकनीक जो उसे आर्थिक विकास में मदद करे। ऐसी तकनीक को बढ़ावा देने में, ऐसी तकनीक को बनाने में भारत ने कुछ प्रगति की है, लेकिन अभी भी काफ़ी कुछ किया जाना। अभी इसमें मीलों चलना है। यदि हम भारत के तकनीकी प्रगति की तुलना कुछ पश्चिमी देशों से करें तो भारत काफ़ी पीछे है। और ऐसी स्थिति में ज़रूरी है कि उन देशों से तकनीकी मदद लेने के लिए, उन देशों से प्रौद्योगिकी का आयात करने के लिए भारत उनके साथ अच्छे संबंध बनाए रखे। बल्कि एक तरीके से ये अनिवार्य है भारत के लिए कि भारत पश्चिमी देशों से अच्छे संबंध बनाए रखे। ये भारत की एक तरीके से हम कह सकते हैं विवशता है, भारत की एक कमज़ोरी है। और इसीलिए इसी कमज़ोरी के कारण भारत ने हमेशा मैत्रीपूर्ण संबंध, गुट निरपेक्ष संबंध आदि शब्दों का उपयोग करते हुए अपनी विदेश नीति का निर्धारण किया है। हम एक उदाहरण लें, रफाल, एक बहुत विश्व प्रसिद्ध शक्तिशाली युद्धक विमान।
Approach Rock 62 splitting, descending 3000 feet 1014.
Rogue 61 sur ordre du CNOA, changement de mission au vol, contactez Marina sur TAD 334.
Marsan approach, Rugs 61, Roger. Marina, Rugs 61.
61 Marina.
जो हमने भारत ने फ्रांस से खरीदा है।
Marsan Tower Rock 62, establish long final 27 left.
इस, यह विमान आधुनिकतम है
Rogue 62 Marsan Tower, number 1, check Marina.
और इसकी जो तकनीक है वह भी अत्याधुनिक है।
Marsan Tower Rock 62, gear is down and locked.
Bharat को यह विमान उपलब्ध नहीं हो पाता यदि भारत के संबंध फ्रांस से अच्छे नहीं होते। और ऐसी स्थिति में भारत पाकिस्तान के साथ होने वाली जो शक्ति, जो शस्त्रों की दौड़ है, उसमें कुछ पीछे हो जाता। इसलिए भारत हमेशा सुनिश्चित करता है कि इन विश्व के शक्तिशाली देशों के साथ उसके संबंध अच्छे बने रहें।
61 Marina, le bogey d'ordre 10h 8 nautiques.
और ये तकनीकी निर्भरता की, के कारण ही भारत को कई बार अपनी
Marina, Rogs 61, visuel.
61, procédez directement sur l'interrogation visuelle.
विदेश नीति में एक तरीके से Soft मार्ग अपनाना पड़ा है।
विश्व की तकनीकी दृष्टिकोण से जो विकसित राष्ट्र हैं, उनसे हमें टेक्नोलॉजी आयात करना है, चाहे वो रॉकेट बनाने की कला, चाहे वह क्रायोजेनिक इंजन्स की का इंपोर्ट हो, या अन्य बहुत सी तकनीकी प्रौद्योगिकी की आयात करने की बात हो, तो भारत की निर्भरता इन देशों पे एक तरीके से अनिवार्य थी।
Marina Rugs 61, c'est un avion léger civil blanc de type Kodiak, aile haute, mono turbopropulseur, trois personnes à bord. November 197 Kilo Quebec, do you read?
धीरे धीरे ये निर्भरता कम होती जा रही है। भारत स्वयं अपने देश के अंदर अब ऐसी तकनीक का विकास करने में आगे बढ़ रहा है, अग्रसर हो रहा है और ऐसा करते हुए वह अपनी निर्भरता को भी कम कर रहा है।
Marina Rugs 61, pas de réponse radio, le Kodiak pas du plan.
पर सच्चाई तो ये है कि आज भी हमें काफ़ी कुछ इन पश्चिमी विकसित देशों की तकनीकी प्रौद्योगिकी पर हमें निर्भर होना पड़ता है।
61 Marina, vous allez dérouter le 9 sur la base de Mont-de-Marsan. Contactez la tour sur Channel 14.
इसी तारतम्य में भारतीय जो विदेश नीति निर्माता है उन्हें ध्यान रखना पड़ता है कि ऐसे राष्ट्रों के साथ हमेशा हमारे संबंध मधुर बने रहें जिनसे भारत को तकनीक आयात करनी हो, चाहे वो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी की हो, चाहे वो लेटेस्ट आईटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की तकनीक हो, आदि आदि। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि भारत की तकनीकी कमजोरी या भारत की तकनीक का तकनीकी पिछड़ापन विकसित देशों की तुलना में पिछड़ापन उसे उस हद तक कमज़ोर बनाता है और विदेश नीति में ये एक अहम मुद्दा है कि भारत इन देशों के साथ अपने संबंध भरसक मैत्रीपूर्ण बनाए रखे।
Marsan Tower Rugs 61, on final, Kodiak is landing, Rugs 61 going around. Argo 61, Marsan Tower, Kodiak is landing, you are clear to go around.
सातवां तत्व क्या है जो हमारी विदेश नीति का निर्धारक तत्व हो? वह है अंतर्राष्ट्रीय तत्व। जब भारत स्वतंत्र हुआ तो विश्व दो गुटों में था, सोवियत गुट, अमेरिकी गुट, दोनों के बीच में शीत युद्ध। और पंडित नेहरू ने यही उचित समझा कि इन दोनों गुटों से दूर रहा जाए और उनके दो कारणों का जिक्र मैं पूर्व में कर चुका हूँ, कमजोर सैनिक शक्ति और उसके साथ ही साथ आर्थिक कमजोरी, और तीसरा तत्व भी यहाँ जुड़ता है तकनीकी कमजोरी। इसलिए हम गुट निरपेक्ष रहना पसंद करते हैं। इसीलिए भारत ने असंलग्नता की नीति अपनाई, किसी के साथ भी संलग्न ना हो, और ऐसा करते हुए हम सुनिश्चित करें कि दोनों खेमों के साथ, दोनों खेमों से हम उन चीज़ों को ले सकें जो हमारे राष्ट्रीय हित में हैं, बिना किसी को नाराज किए।
इसी को हम तटस्थता की नीति भी कह सकते हैं। तटस्थता, भारत ने गुट निरपेक्षता या असंलग्नता और तटस्थता की नीति अपनाई है। तटस्थता किस हद तक उचित और अनुचित है, इस पर हम आगे जब गुट निरपेक्षता आंदोलन की बात करेंगे, तब हम करेंगे कि तब हम समझेंगे बेहतर कि तटस्थ होना, होने से तात्पर्य क्या है। अंतर्राष्ट्रीय विवादों के सैनिक समाधान का सतत विरोध जो भारत करता है, वह इन्हीं अंतर्राष्ट्रीय परिस्थितियों की देन है। क्योंकि भारत कतई नहीं चाहता कि सैनिक समाधान किसी समस्या का निकाला जाए, अन्यथा वह उसके लिए भी नुकसानदेह होगा। तो इस प्रकार सातवां अंतर्राष्ट्रीय तत्व। आठवां तत्व बहुत महत्वपूर्ण है भारत की दृष्टि से, और वह है पंडित जवाहरलाल नेहरू का स्वयं का व्यक्तित्व। पंडित जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रथम प्रधानमंत्री और जैसा बताया विदेश मंत्री भी थे और एक काफ़ी लंबे साल तक रहे। उन्नीस सौ से उन्नीस तक उन्होंने भारत की नीति को दिशा दी, उसे प्रभावित किया और विश्व मंच पर भारत का जो भी स्थान है उसको निर्धारित करने में उनकी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका थी। उनकी, उनका जो व्यक्तित्व था, उनकी जो खुद की जो विचारधारा थी, उनकी जो खुद की सोच थी, उसने हमारी विदेश नीति को काफ़ी प्रभावित किया। वैसे ही जैसे उनकी सोच ने भारत के आर्थिक नियोजन की नीति को प्रभावित किया, भारत के आर्थिक विकास की नीति को प्रभावित किया, जिसका अध्ययन हम पूर्व में नियोजित विकास की राजनीति और राष्ट्र निर्माण की चुनौती के तहत इन दो अध्यायों में पढ़ चुके हैं। हम स्पष्ट रूप से देखते हैं विदेश नीति पर नेहरू की सोच का प्रभाव। पंडित नेहरू स्वयं उपनिवेशवाद के और साम्राज्यवाद के खिलाफ थे। उसके अलावा वो फासिस्टवादी विचारधारा के भी सख्त खिलाफ थे। फासिस्टवादी विचारधारा क्या है, इसके लिए आप बस केवल इतना समझ लें कि जैसे जर्मनी में हिटलर का शासन था, उसी काल में इटली में मुसोलिनी का शासन था। मैं बात कर रहा हूँ 1930 से 45 के कालखंड के बीच की, या 1933-34 से 1945 का काल।
द्वितीय विश्व युद्ध के प्रारंभ से समाप्ति तक का काल में उस समय इटली और जर्मनी में दो तानाशाह थे, हिटलर और मुसोलिनी। मुसोलिनी की जो विचारधारा थी वह फासिस्ट विचारधारा कहलाती है। उसका अध्ययन आप किसी अन्य अध्याय में कर सकते हैं। फिलहाल आप समझ लें कि फासिस्ट विचारधारा अर्थात ऐसी विचारधारा जो जिसकी शुरुआत हम एक तरीके से मुसोलिनी इटली में देख सकते हैं। नेहरू इसके भी खिलाफ थे, साम्राज्यवाद विचारधारा के खिलाफ थे और वे जितने भी अंतर्राष्ट्रीय विवाद हैं उसे शांतिपूर्ण हल करने के प्रबल समर्थक थे। इसी का ही तो परिणाम था कि भारत के सामने जब कश्मीर की समस्या आई तो नेहरू ने इस समस्या को शांतिपूर्ण ढंग से निपटाने के लिए ही संयुक्त राष्ट्र संघ में इस समस्या को भेज दिया। उसका आगे क्या परिणाम हुआ उस पर हम आगे अध्ययन करेंगे। फिलहाल फिर हम इतना जान लें कि नेहरू ने भारत की विदेश नीति को का, काफ़ी प्रभावित किया, जो स्वयं शांतिपूर्ण उपायों के हिमायती थे, उसके प्रबल समर्थक थे और आ, इसके अलावा उनकी उन्हीं की सोच थी कि भारत इस वर्तमान परिप्रेक्ष्य में ये भारत के लिए सर्वोत्तम होगा कि वह दोनों महाशक्तियों में से किसी भी महाशक्ति की ओर सतत रूप से अपना झुकाव न दिखाए, अर्थात गुट निरपेक्ष रहे। गुट निरपेक्ष की सर्वोत्तमता पर पंडित नेहरू का पूर्ण विश्वास था और इसीलिए उन्होंने गुट निरपेक्ष आंदोलन के प्रणेता के रूप में उसकी शुरुआत की, मार्शल टीटो और गमाल अब्दुल नासिर के साथ मिलकर। अपने इन्हीं विचारों के परिणाम स्वरूप उन्होंने भारतीय विदेश नीति को ढाला है और आज भी हम देखते हैं कि भारत की विदेश नीति मूल रूप से नेहरू के ही विचारों का मूर्त रूप है। नेहरू के ही विचारों की सततता है और भारत की विदेश नीति को इसीलिए हम उसमें नेहरू का प्रतिबिंब देखते हैं। हम मानते हैं कि भारत की विदेश नीति के शिल्पकार पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। इस प्रकार पंडित जवाहरलाल नेहरू का व्यक्तित्व भी भारत की विदेश नीति को दिशा देने में एक महत्वपूर्ण तत्व के रूप में देखा जा सकता है। नौवां तत्व, जिसे संक्षिप्त में हम राष्ट्रीय चरित्र कहते हैं। राष्ट्रीय चरित्र से क्या तात्पर्य है? राष्ट्रीय चरित्र का अर्थ है राष्ट्र के निवासियों को राष्ट्र से भावनात्मक लगाव, होना। राष्ट्र के निवासियों को राष्ट्र के साथ भावनात्मक लगाव, इमोशनल कनेक्शन। जब तक ये भावनात्मक लगाव नहीं होगा तब तक आप राष्ट्र के निवासियों से पूर्ण निष्ठा की अपेक्षा नहीं कर सकते। इमोशनल, इमोशनली भावनात्मक रूप से हमें अपने राष्ट्र के साथ जुड़े होना होगा और यदि ऐसा नहीं होगा तो वो राष्ट्र कमज़ोर रहेगा, राष्ट्र प्रेम की भावना नहीं रहेगी, देश प्रेम की भावना नहीं रहेगी। इस प्रकार हमारी विदेश नीति में इस बात को बहुत महत्वपूर्ण समझा गया कि राष्ट्रहित की संपूर्ति करने के लिए, राष्ट्रहित की संपूर्ति करने के लिए जरूरी है कि यहाँ के लोगों में भावनात्मक जो झुकाव है देश के प्रति, राष्ट्र के प्रति, वह लाया जाए। इसलिए राष्ट्रीय चरित्र की बात यहाँ की गई है एक महत्वपूर्ण निर्धारक तत्व के रूप में। विदेशी नीति के निर्धारक तत्वों में अंतिम तत्व है राष्ट्रीय हित। राष्ट्र का चरित्र एक बात है और राष्ट्रीय हित सर्वोपरि होना ये एक दूसरी बात है। बल्कि सच्चाई तो यह है कि जैसा मैंने शुरू में बताया, विदेश नीति का मुख्य आधार होगा देश का हित। ऐसी कोई भी नीति जो राष्ट्र का, राष्ट्र के हित में हो, वह विदेश नीति का हिस्सा होगी। तो एक ऐसी स्थायी नीति का निर्माण करना जो राष्ट्रीय हित में हो, ये अत्यधिक जरूरी था। भारत के राष्ट्रीय हित में जिन्होंने उस विदेश नीति को प्रभावित किया है, कौन-कौन सी बातें थी, आखिर किस राष्ट्रीय हित की हम बात कर रहे हैं, इसका जिक्र पूर्व में किया जा चुका है उन राष्ट्रीय हितों के बारे में, लेकिन फिर भी हम संक्षिप्त में फिर से राष्ट्रीय हित के तहत राष्ट्रीय हित को प्रभावित करने वाले तत्व, इसके तहत हम उन चार पांच बिंदुओं की ओर फिर बात करें संक्षिप्त में। पहला, देश की सुरक्षा को बनाए रखने वाला। राष्ट्रीय हित में हमें ऐसी विदेश नीति अपनानी होगी जो ये सुनिश्चित करे कि देश की सीमाएं सुरक्षित हों। दूसरा, राष्ट्रीय हित में हमारी विदेश नीति ऐसी हो जिसमें आर्थिक पुनर्निर्माण हेतु हमें विदेशों से आर्थिक मदद मिल सके। भारत एक निर्धन देश था जिसका बारंबार हम जिक्र कर रहे हैं।
तो इस प्रकार राष्ट्रीय हित की यदि बात करें तो भारत के राष्ट्रीय हित में ये था कि भारत को विकसित देशों से आर्थिक मदद मिल सके, आर्थिक पुनर्निर्माण हेतु। तीसरी बात, विश्व शांति को बनाए रखने का प्रयास, क्योंकि विश्व शांति यदि रहेगी तो भारत के आर्थिक पुनर्निर्माण में किसी तरह का व्यवधान न्यूनतम होगा। राष्ट्रीय हित में के अंतर्गत सबसे अंतिम बात है, लेकिन बहुत महत्वपूर्ण, देश की अंतर्राष्ट्रीय जगत में प्रतिष्ठा बनाए रखने में जो हमें मदद करे ऐसी नीति अपनाना। देश की अंतर्राष्ट्रीय मंच में प्रतिष्ठा, अंतर्राष्ट्रीय जगत में भारत की प्रतिष्ठा को बनाए रखने में मदद करे ऐसी नीति बनाना। इन्हीं हितों की रक्षा के लिए तो भारत ने गुट निरपेक्षता की नीति अपनाई, क्योंकि भारत का मानना था कि गुट निरपेक्षता के माध्यम से ही इन चारों पाँचों बिंदुओं को साधे रखना संभव है। और इसीलिए इसी को अपनाते हुए भारत ने रूस के साथ मैत्री की संबंधी की, सोवियत संघ के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध रखे। तो अब आपको स्पष्ट हो गया होगा कि भारत की विदेश नीति के निर्धारण में कि कोई एक तत्व की भूमिका नहीं है, किसी एक तत्व का योगदान नहीं है, बल्कि दस तत्वों का। इन दस तत्वों ने मिलकर, इन दस घटकों ने भारत की विदेश नीति के सिद्धांतों के निर्धारण में, भारत की विदेश नीति के के उद्देश्यों के निर्धारण में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। इसीलिए पंडित नेहरू का ये जो कथन है वो बड़ा उचित है कि भारत की विदेश नीति कहना सर्वथा भ्रामक है। ये तो भारतीय परिस्थितियों की देन है और इसकी आधारशिला राष्ट्रहित है। शांति व गुट निरपेक्षता पर आधारित नीति जिसका निर्धारण समसामयिक होता रहता है, यही भारत की विदेश नीति है। पंडित नेहरू के उक्त कथन से ये बात साफ है कि भारत की विदेश नीति किससे सबसे ज़्यादा प्रभावित हुई? परिस्थितियों से। किसी भी देश की विदेश नीति परिस्थितियों से ही सबसे ज़्यादा प्रभावित होती है। हमारी जैसी परिस्थितियां थीं और हमारे जो लक्ष्य हैं, इनको देखकर हमारी विदेश नीति के निर्धारक तत्व हम समझ सकते हैं, बेहतर समझ सकते हैं।